Hello Friends, Welcome to our channel Let's Nurture Our Minds मेरे आप में देख रहे हैं कुछ पत्ते हैं ये और कौन से पत्ते ही आपको बता रहा हैं मैं आज इसके फाइदे आपको बताने वाली हूँ कि अगर आप इन पत्तों को जैसे मैं बता रही हूँ वैसे यूज करते हैं तो आपको 8 फाइदे मिलने वाले हैं 8 Benefits जो आपकी सेहत को बहुत अच्छा कर देंगे जो आपके बालों को बहुत अच्छा कर देंगे और आपकी स्किन को भी बहुत अच्छा कर देंगे तो चलिए पहले तो आप सोचिए कि कौन सा पत्ता है जल्दी से बता दें आज कल ये सर्दियों में थोड़ा सा मुर्जाया हुआ सा आपको नजर आ रहा है जून जुलाई में इसमें नहीं पत्ते आते हैं बहुत अच्छा ही दिखता है तो पहचान तो आप गए हैं अब च में बताऊंगे पीना है इसको खाना नहीं पीना है और कैसी बनाना वह भी आपको बताऊंगी तो इसका सबसे पहला फाइदा यह है कि इसके अंदर कुछ ऐसे इन्जाइम्स होते हैं जो अगर आपके डाइजिस्ट्टिव सिस्टम में जाते हैं तो वहां पर आपको मिल जाते हैं तो यह डाइजेशन के लिए अच्छा है इसलिए नमर टू आता है कि यह वेट लॉस के लिए बहुत अच्छा है बढ़ा हुआ वजन आज कल की बहुत-बड़ी समस्या है जिसको देखो वजन कम करना चाहता है चाहे वह वजन से परिशान होके कम करना च करना है रोजनिक लाइता है आप अपना वजन कम करना चाहते बड़ावा वजन तो खुद मे बिमारी और की ब vanंव yen का भाई तो बहुत-इसलिए वजन नहीं बढ़ना चाहिए और यह जो पत्ते हैं इसका ड्रींक जो बनांगे यह वेट लॉस में आपकी बहुतम्रस करे आपको बहुत लंबे समय तक फुल रखते हैं और जब फुल रहते हैं तो फाल तु खाने की ज़रत नहीं पड़ती मन ही नहीं करता है फाल तु कुछ खाने का तो आप unnecessary snacking से बढ़ जाते हैं और जब unnecessary snacking नहीं होगी तो आपका calorie intake कम होगा और आपका वजन अपने आप घट जाएगा तो यह weight lose करने वालों के लिए तो एक रामबान नुस्का है आप बड़े आसाने से weight lose कर सकते हैं और सबसे बड़ी बात है कि हम यह जो पौदा है यह इंडिया और शिरलंका का पौदा है बहार तो यह मिलेगा भी नहीं हम लोग बड़े लखी है कि हमारे यहां प करता है यह आपके खाने के अंदर जो गुलकोष जाता है उसको एकदम से breakdown नहीं करता है धीरे-धीरे ब्रेकडाउन करता है और धीरे-धीरे आपके blood stream में जाता है जैसे जैसे जाता है energy में convert होता रहता है और blood sugar को नहीं वढ़ने देता है तो यह diabetes patient के लिए तो बहुत ही अ करें लिए इसके और वी बहुत सारे फायदे हैं एले इसे बना लेते हैं पर थे झाले भ झाले ही झाले है चाले हैं। झाले हैं मौध्य में बास्ट हो इप हैं इंपति कर दोड़ां। जले हैं आरे लागे हैं। करी लीव्स की ये ड्रिंक चोटे मोटी respiratory problem के लिए भी बहुत अच्छी है किसी को खासी है जुखाम है जुखाम की वज़े से नाग बंद हो गया है सास लेने में problem हो रही है तो ये drink वहाँ पर respiratory track को clear करके nasal track को clear करके सास लेने की जो problem शुरू हो गई थी उस परिशानी से उसको ठीक करती है आखों की रोशनी कम नहीं होती है maintain होके रहती है वो जरूरी है कि आपको कुछे चीज़ों का ध्यान भी रखना होगा अपने आखों की care भी करनी होगी लेकिन ये आखों के लिए बहुत अच्छा है because of its vitamin A content next is ये आपके बालों के लिए और आपके skin के लिए बहुत अच्छा है इसको अगर आप अपने बालों में लगाते हैं या skin के उपर लगाते हैं तो ये बाहर से फायदा करेगा और अगर आप ये drink पीते हैं तो ये अंदर से फायदा करेगा बालों के जड़ों को मजबूत करेगा, स्किन को अंदर से टाइट करेगा, उसकी elasticity को बना के रखेगा, और anti-aging properties होती हैं इसकी, माले आपकी स्किन धीली लटकी हुई नहीं रहेगी, जो fine line जल्दी दिखने लग जाती है, और आप अपने आपको young feel करेंगे, क्योंकि आप energetic रहेंगे तो young आप feel करेंगे, और जब आप young feel करेंगे तो आप young रहेंगे भी, next step ये आपको anemia के risk से बचाता है, anemia क्या होता है, खून की कमी, अगर anemia हो जाए, अगर आपका homoglobin बहुत कम हो जाए, तो ठकान रहती है, काम करने को मन नहीं करता है, आप बिमार गिरा पड़ा सा महसूस करते हैं, ऐसी condition ना आए, उसके लिए आपका blood का जो level है, homoglobin का level है, वो सही रहना चाहिए, और ये leaves blood को rich करते हैं, क्योंकि इनके अंदर iron बहुत जादा है, आपका blood rich होता है iron से, और इसमें iron काफी मात्रा में है, तो आपका homoglobin सही रहेगा, जब homoglobin सही रहेगा, आपका blood healthy रहेगा, तो जब healthy blood पूरी body में circulate करेगा, तो आपकी overall health अच्छी रहेगी, आपके बालों तक भी अच्छी oxygen जाएगी, यह अच्छा blood जाएगा, आपकी skin तक भी दोनों चीज़े अच्छी से जाएगी, तो आपकी skin बाल सब सही रहेगी, यह आपके red blood cells के लिए बहुत अच्छा है, उनको जितने आपके red blood cells जादा होगे, उतना है आपका healthy और rich blood रहेगा, तो उनके लिए भी यह बहुत अच्छा है, इसके बाल आता है कि यह आपकी cardiovascular health के लिए भी बहुत अच्छा है, आपके heart की health के लिए भी अच्छा है, अगर यह leaves regularly खाये जाते हैं, तो heart की problems का risk भी कम हो जाता है, और cancer जैसी problem का भी risk कम हो जाता है, यह heart के लिए क्यों अच्छा है, क्योंकि यह आपके bad cholesterol को और triglyceride को कम करता है, good cholesterol को बढ़ाता है, हमें good cholesterol तो चाहिए ही चाहिए, तो उसको बढ़ाता है और bad को कम करता है, तो यह आपकी heart के लिए भी अच्छा है, आपके arteries वगरा जो और clear रहती हैं, उनमें clog होने का, उनमें कोई clot होने का chance नहीं रहता है, और आपके heart को मजबूत करके रखता है, इसके अंदर वो सारे vitamins हैं, वो सारे minerals हैं, जो आपके heart के health के लिए चाहिए, तो देखो, छोटा सा पत्ता है, ज्यादा कुछ आपने करना नहीं है, ये पत्ता ही खाना है, आपने कभी किसी बक्री को, कभी किसी गाए को बिमार होते देखा हैं, हाँ, आजकल तो थोड़ा हो जाती हैं, क्योंकि हम लोग उनके लिए कच्छरा छोड़ते हैं, जो हमने अपना environment खराब कर रखा हैं, उसकी वज़ासे वो बिमार हो जाती है, otherwise, नेचर ने उनको ऐसी एक सिफ़त दी है, कि वो बिमार नहीं होती, क्योंकि वो ये पत्ते खाती रहती हैं, कभी नीम का खालिया, कभी इसका खालिया, कभी कोई और खालिया, तो बिमार नहीं होती, यह पत्ते हमारे लिए भी बहुत अच्छे है चोटे चोटे पत्ते हैं और ज्यादा आपको चाहिए नहीं आपको बस इतने से पत्ते चाहिए एक बार की द्रिंक में बस हो गया आपकी बन जाएगी कैसे बनाते हैं वह मैंने आपको दिखाई दिया है तो आप इस तरीके से अपनी इस ट्रिंक को बनाएं पीए रेगुलरली आप ऐसा कर सकते हैं कि 15 दिन तक लगाता पी लिया उसके बाद थोड़ा गैप दे दिया फिर 15 दिन तक पी लिया और आपको बहुत फायदा होगा खाली पेट पीते हैं तो बहुत ही ज्यादा फायदे होंगे अगर खाली प